बहुत सारी सकारात्मक नकारात्मक प्रतिक्रियाएं मुझे प्राप्त होती रहती हैं जिन में से कुछ बंदू तो ऐसे होते हैं जिनका संकल्प टूटता भी है जो की ब्रमचर्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए विचलित भी हो जाते हैं वो भटक भी जाते हैं लेकिन वो खड़े हो करके एक नए संकल्प के साथ इस यातरा पर आगे बढ़ते हैं अपने आपको सही दिशा देने की कोशिश करते हैं लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे कमेंट भी प्राप्त होते हैं और मैं आसपास भी अपने बहुत सारे जो जुड़े हुए बंदू है उ इतने हावी हो चुकी है हमारी पूर्व की समृतियां कि जब भी हम इस मार्ग पर आगे बढ़ते हैं तो पीछे के जो विचार हैं जो अनुभव हैं वो आकर के हमें रोकते हैं हमें बादित करते हैं लेकिन यहां सोचने वाली एक और बात है कि हमारे समृति पटल पर अनुभव करते हैं वो अनुभव अगर हम उस समय पर जागरत कर लें जिस समय पर हमारी इच्छाएं हमारी कामेच्छाएं हमें उस तरफ ले जाने की कोशिश कर रही हैं तो निश्जत रूप से हम इनसे बच सकते हैं तो बहुत ज़ादा जरूरी है कि जब भी आप अपन अपने संकल्प से हटने लगें, अपने संकल्प से गिरने लगें, तो उस समृति को विक्सित करें, उस समृति को विक्सित करें कि जब इस से पुरू मैं इस प्रकार के किसी भी कार्य में, करत्य में, भोग में लिप्त हुआ था, तो उसके बाद का जो अनुभव था, वो अ ऐसा नहीं हुआ है कोई जिसमें मुझे इन क्रियाओं से बहुत उर्जावान अनुभव हुआ हूँ, बहुत सकारात्मक अनुभव हुआ हूँ, मैं और अधिक उर्जा से आगे बढ़ने में सक्षम हुआ हूँ, इसके विपरीत हमेशा मैंने गिरा हुआ, हमेशा मैंने अप दर्शन में भी मैर्शी कहते हैं कि वितराग विशेवा चित्तम वो क्या कहते हैं कि जब भी जीवन में आप भटकने लगे वितराग जो वितराग पुरुश हुए हैं जो सब राग आशक्ति से मुक्त होकर के जीवन में आगे बड़े उनका चिंतन करो तो उनके चिंतन से क् हमारे समृति पटल पर हमारे मस्तिष्क में अच्छे सुसंसकार विक्सित होने शुरू हो जाएंगे, हमें अंदर से एक प्रेरणा मिलेगी कि कितना सुंदर, कितना सधा हुआ और कितना विक्सित जीवन जीकर के वो लोग गए हैं जो कि अपने सनातन संस्कृती से जुड़ शुरू हो जाता है, इसी प्रकार से मेरा आपसे ये विशेश सुझाव है, हम इसी लिए अपने संकल्पों से गिरते हैं, कि हम स्मृति को खो देते हैं, उस स्मृति को खो देते हैं, जो कि हमें उस तरफ जाने से रोक सकती है, जब उस भोग में लिप्त होए थे तो आपन यही कहता है, कि मैंने बहुत संकल्प करता हूँ मैं, कि अब मैं इस तरफ नहीं जाओंगा, ये मारग मेरे लिए नहीं है, मुझे अपने जिवन में आगे बढ़ना है, मुझे अपने जिवन को सुन्दर बनाना है, मुझे अपनी उर्जा को सही स्थान पे लगाना है, ऐसे बहुत सारे संकल्प लेकिन वो सारे संकल्प की स्मृति रुक जाती है, दब जाती है और विक्सित हो जाती है, वो केवल एक स्मृति के वो क्षणिक जो कुछ सेकंड्स का आनंद आपको उसमें मिलता है, वो इतना हावी हो जाता है कि आपके मस्तिश्क स्मृति और आपके व बबारा अनुभव को जो कातियों पड़ भी सकते हैं कि मैंने तब ये अनुभव किया था, ये संकल्प के थे, मैं उन अपने संकल्पों को अब दोराता हूँ और इन संकल्पों के अधार पर अब मैं इन चीजों से बचता हूँ, बहुत जरूरी है और बहुत लाबदायक भी हो सकता है तो उन सम्र्तियों को विक्सित करना बहुत जरूरी है जैसे कि कुछ समय से मैं निरंतर विद्यार्थियों के लिए ये विडियोज ला रहा हूँ तो ये भी विद्यार्थियों के लिए ही विशेश संदेश है क्योंकि इससे अगर आप बच जाते हैं, अगर ब्रहंचर्य में स्थित हो जाते हैं, तो आप अपनी समय का बहूत बड़ा हिस्सा बचा लेंगे. क्योंकि कोई एक ऐसा नहीं है, कि किले ग्रिया है, वही समय आपका खराब हो रहा है. ऐसा नहीं है, बहुत बड़ा हिस्सा समय का खराब हो जाता है, चाहे आप फिर अगर ऐसी भावना से प्रेरित होते हैं, तो चाहे आप किसी से बात करें, आशली इलवारता करें, या फिर आप कोई फिल्मे त्याजी देखें, कोई चित्र देखें, कोई पुस्तक ऐसी कोई भी तरीका हो सकता है आपका, तो आप अपने घंटो घंटो उसमें व्याय कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे बंदु आते हैं, कि हमारा बहुत सारा समय लग जाता है, बहुत सारा समय कैसे लगता है, इसी लिए समय लगता है, कि उस अनुभो को दिर्ग करने की कोशिश करत और उससे समय नश्ट होता है, उससे उर्जा भी नश्ट होती है, और जो समय आपके भविश्य के लिए लगना चाहिए, वो समय आपका यहाँ पर व्य होता है, तो कितनी बड़ी क्षमताओं को आप खो रहे हैं, जो शाररिक नुकसान है, जो मानसिक नुकसान है, वो तो है ह जो अध्यात्मिक है जो आपके स्वाध्याय का आपकी पढ़ाई का आपके बहुत सारी चीज़े सीखने का या फिर आप बिजनस करते हैं या कुछ भी ऐसे चीज़ करते हैं जिसमें आपको निरणतर सीखने के और सरजनात मक्ता की आवश रकता है वो आप फिर नहीं कर कारण एक सिधासा है कि निरंतर अपने आपको आकरशक दिखाने का हमारे मन में जो भाव है ब्रह्मचारी को क्या चाहिए? उसे चाहिए एक सात्विक जीवनशैली उसे चाहिए कि उसके मार्ग में कम से कम अवरोध हूँ अब अगर एक व्यक्ति ब्रह्मचार्य का अनुष्ठान करना चाहता है और अवरोध को अकरशित करता है कि अवरोध मेरे सामने आए, मेरे रास्ते में आए, मुझे रोकें अब इसका कारण तो सीधा सा यही है ना कि हम इतने सुंदर कपड़े पहनने के कोशिश करते हैं अपने आपको इतना आकरशक दिखाने के कोशिश करते हैं ऐसी मेरे पास वस्तुएं हों जो कि आकरशित लगें क्योंकि कारण क्या है कि हम खुद के लिए क्या, खुद के शरीर को तो केवल अगर आप बहुत सादे से और ऐसे कपड़े में हैं जो कि जिसके आरपार हवा अच्छे से गमन कर सके, जो कि आपको बैठने उठने में सहज हो ऐसे वस्तर जो कि ट्रेडिशनल हमारे जो परंपरागत रूप से हम पहनते आए हैं पूर्व समय से ही वो इसी दरश्टी कों से बनाय जाते थे, के भई हम उनमें एकदम अच्छे से रहें और उसमें कोई बाधा नहीं हो, हमारी जिवनशैली व्यायामादी करने में भी और दूसरे कामों में भी लेकिन जब उनसे हट करके हम इतने टाइट कपड़े पहनते हैं, हम जिससे कि हमारे शरीर के अंग उभार सपश्ड रूप से दूसरे व्यक्ति को दिख सकें, चाहे उसमें कोई महिला है, चाहे पुरुष है, लड़की है, लड़का है, दोनों के लिए ही ये समान रूप से इंप्लिमेंट होती हैं चीजें तो अपने आपको ऐसा नय बना करके परोस हो, कि लोग आपकी देह को देख करके आपके आसपास मंडराना शुरू कर दें, और एक और बात समझ लें कि किसी भी रिष्टे की नीव जो है, अगर शरीर है, तो वो रिष्टा लंबा चल ही नहीं सकता, क्योंकि शरीर के भोग की भी एक सीमा है, समझो, शरीर का भोग निरंतर नहीं कर सकता व्यक्ति, कितना भी कामेच्छाओं से पुरित भरा हुआ व्यक्ति है, वो भी निरंतर 2400 घंटे संभोग आदिक्रियाओं में या फिर इन सब कार्यों में लिप्त नहीं रह सकता, तक्षमता है शरीर की एक ब पुरी हो जाने वाली है, बहुत लंबा समय भी उसमें नहीं लगता है, तो जो संबंद शरीर के आधार पर ही बनते हैं, वो बहुत जल्दी खत्म होते हुए दिखाई देते हैं, मैं अपने आसपास पर इवेश में, संबंदों में और बहुत जादा समाज में ऐसा देखत या फिर भाव पर, या फिर प्रेम पर, या फिर सुख पर, या सात्विक्ता पर, अगर ऐसा है कि आपके संबंद आपको निरदतर विक्सित करते हैं, तो अच्छा है, सात्में बने रहें, आगे बढ़ते रहें, एक दूसरे को विक्सित करें, ऐसे संबंद और ऐसे प्रे तो आप दर जाएंगे उससे, क्योंकि उसमें तो बड़ा त्याग है, उसमें तो बड़ा संयम है, उसमें तो बड़ी सात्विक्ता है, वो तो आपको चाहिए ही नहीं, आपको तो शरीर चाहिए और शरीर वहाँ पे मिल नहीं रहा है, तो ऐसा प्रेम तो आपको चाहिए नह तो आप प्रेम के लिबादे में अक्रशन को लपेट करके अपने आपको संतुष्ट ने करें वास्तविक्ता में जीएं वास्तविक्ता को समझें तो अपने जीवन शैली को कहने का अर्थ सिधा सा यही है कि जितने भी विद्याड़ती है सबसे पहले उस समर्ती को विक्सित करें जो समर्ती आपको साधना की तरफ ले करके जाती है बादक नहीं है जो आपको साधती है जो आपको इन सब चिदों से दूर रखती है इनमें फसाती नहीं है उस सम्रति को लिख ले, उस अनुबव को लिख ले, उसको दोबारा पढ़ें, जिस भी तरीके से उसे याद रख सकते हैं, शास्तरों में यही कहा गया है, जो मैंने उधारन दिया आपको, इसी के आधार पर चलें, और अपने जीवन स्तर को उचा उठाते हुए सात्विक त तो थोड़ा ध्यान रखे सजग रहें, और इस तरीके से निरंतर प्रगती करते रहें, तो आज इन ही विश्यों पर थोड़ा सा मैंने आपका मार्ग दर्शन किया है, कुछ बंधों का ऐसा भी कमेंट प्राप्त होते हैं, कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती हैं, लेकिन वास्टिकता ये है कि मार्ग दर्शन ठीक उचित प्रकार से हो, वो सबसे ज़्यादा जरूरी है, प्रात्मेक है, आदिय दूरी जानकारी या भाव अगर मैं प्रेशित करूंगा, तो वो मुझे संतुष्ट नहीं करता है, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, मैं अग्रेशित करता हूँ, तो आप इन छोटी-छोटी चीजों को भी अगर लेकर के आते हैं जीवन में, तो बहुत सुन्दर और विशाल परिवर्तन हो सकते हैं, जो बंदु अभी इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े हैं, इंस्टाग्राम पर अवश्य जुड़े, और छोटी-छोटी से टिप्स और बहुत सारी चीज़े प्राप्त होती रहेंगी, तो आज के लिए हम इस विशय को यहीं पर समाप्त करते हैं, सभी के लिए प्रार्थना, सभी के लिए मंगल कामना, ओम नमस्षिवाई